मैं हक से कहती हूँ, शाम हमारा है, मुझे पग पग पे हो, बेता सहारा है. मुझे पग पग पे हो, बेता सहारा है. मुझे पग पग पे होटेल ले लिया था, बस वहां पे फ्रेशन अप हुए, थोड़ा सा रेस्ट किया, गर्मी बहुत जाधा थी, तो हमने शाम को सोचा के शाम को निकलेंगे दर्शन करने के लिए, बस फिर हम लोग चार बजे के आसपास धर्शन करने के लिए निकले, फि पंक जो के शाम बाबा को चड़ाया जाता है, और उनकी इतने अच्छे अच्छे स्वरूप, उनकी फोटोग्राफ फ्रीम की हुए, इतनी सुंदर फोटो उनकी शाम बाबा की आपको पूरा रास्ते में मिलेंगी, कि बस ये किलोमेटर कैसे निकल जाएगा, आपको पता ह नहीं चलेगा इस पर मेरा इतना मन आ गया था, ये इतना खुबसूरत लग रहा था, इतना प्यार लग रहा था, कि मेरा मन था के दर्शन करके वापिस आएंगे, तो ये फ्रेम मैं जरूर घर लेके जाओंगी, इनके पास सच में शाम बाबा की बहुत अच्छी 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 फ्र बस फिर मंदिर के पास पहुँच कर मैंने भी शाम बाबा के लिए प्रसाद लिया, उनको भोग लगाने के लिए इस शौप से प्रसाद लिया, और अंदर की तरफ चल दिये, क्योंकि अभी मुझे आगे से इतन भी लेना था, और गुलाब भी लेने थी, मोर पंक भी लेन था शाम बाबा के लिए, बस सबसे पहले यहां से प्रसाद लिया, उसके बाद अंतर दर्शन करने के लिए चल दिये मंदिर में भीर तो बहुत जादा थी, बहुत जादा लोग आई हुए थे दर्शन करने के लिए, पर अरेंजमेंट बहुत अच्छा किया हुआ था, बहुत सारी लाइन्स हैं, दर्शन करने में बिलकुल भी परेशानी नहीं होती, मैं तो काफी सालों बाद गई हूँ, प बीर बहुत सादा होने के पावजूद भी इतनी सारी लाइन्स थी, कि आप किसी भी लाइन में लगें, दर्शन आपको बहुत अच्छे से ही होंगे मुझे पगपग पे वो दे का सहारा है जब जब मैंने इसका नाम लिया है इसमें आके पल में मुझे थाम लिया है मैं हमक से कहती हूँ, शाह हमारा है बस शाम बापा के इतने अच्छे से दर्शन करके हम लोग बाहर निकले और उसके बाद हम गए शाम कुंड की तरफ यह जो आप देख रहे हैं, यह शाम कुंड है मान्यता यह है कि शाम कुंड में नहाने से इंसान की सभी चाउं की पूर्ती होती है और उसे गोलोग धाम की प्राप्ती होती है केहने को तो यू सारे ही अपने है तेरी वज़े से पूरे हुए हर सपने है जो कुछ है आस मेरे वो सब तो तुम्हारा है हमने भी शामकुन से अपने उपर छीटा लगाया और यहीं शामकुन के पास में ही जहां अर्जी लगाई जाते हैं वही नारियल बांदे जाते हैं यहां पे बस शामकुन से निकलते ही यहीं पास में ही फिर शाम बाबा का जल मिलता है जो की शाम बाबा के ओपर चड़ता है यह वही जल है जो यदो इंते हैं यहां आक रही जल है जो यहां जो अबता हैpsem वो जो वाइड कोलर की बॉटल में आपको दिखाई दे रहा है ये इस डारेक्ट शामकुन से आया हुआ जल है आप चाहें तो यहां से शाम बाबा का जल भी लेके जा सकते हैं हमने भी यहां से शाम बाबा का चड़ाया हुआ जल लिया था बस फिर उसके बाद मैंने इस परूप था इतना सुन्दर पिक्चल सी फ्रेम की हुई कि मैं अपने आपको रोख ही नहीं पाई इस तरह से दर्शन करके निकलते हुए हमें रात हो गई थी अंधेरा हो गया था उसके पाद हम लोगों ने होटेल लिया और रात में ही घर की तरफ वापेस निकल दिये तो पग पग पी वो जीता कहारा है